पहाडों की राने शिमला में बर्फबारी की सफेद चादर बिच गई है बिती शाम से शिमला में बर्फबारी का करम जारी है प्रदेश में बर्फबारी से सामाने जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है लोगों को दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है कई सडके अवरुध हो गई है, शिमला के काट रोड से बर्फ हटाली गई है, हाला कि शिमला में अभी बर्फ बारी जा रही है शिमला में कौन से सडक्मार्ग बंध हुए हैं, इसकी जानकारी आपको देते हैं शिम्ला शहर में पुराना बस्टेंड से महली और टूटी कंडी की रोड अभी खुले हैं इसके लावा शहर में सभी सडकों पर बर्फबारी के कारण फिसलन है थियोग चौपाल सडकमार्ग खिड़की क्षेतर में थियोग रामपूर सडकमार्ग नारकंडा में ठियोग रोडू सडक मार्ग खड़ा पत्थर में, शिमला ठियोग सडक मार्ग कुफरी में, शिमला करसोग सडक मार्ग मशोगरा में अवरुद है National Highway Authority लोक निर्माण विभाग नगर निगम द्वारा उपरोक्त सडकों से बर्फ हटाई जा रही है डीसी शिमला ने जानकारी दी है कि बर्फ बारी को हटाने के लिए मशीनरी लगी है, शीगर ही यातायात बहाल कर दिया जाएगा शिमला पुलिस के अनुसार उपरोक्त सडक मार्गों पर यात्रा स्थगित करें अत्यधिक आविशक्ता होने पर ही सुरक्षित वेकल्पिक मार्ग से यात्रा करें परियाटकों को सला दी जाती है कि वे ऐसे ड्राइवरों के साथ यात्रा करें जिनके पास बर्फीलेक शेतर में ड्राइव करने का अच्छा अनुभव है अपातकालीन स्थिती में सहायता के लिए पुलिस सहायता कक्ष 0177-2812344-112 या नजदी की पुलिस थाना में संपर्क करें हिमाचल से जुड़ी बड़ी अपडेट के लिए बने रहे एड़वन 24 के साथ